तो ये हमारे बगीचे के ताज़े ताज़े आम, जो कि आज की हमारी रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आज की हमारी रेसिपी होने वाली है आम पन्ने की, जो कि ट्रेडिशनल तरीके से आज हम बनाएंगे, जिसे पी के बहुत मज़ा आ जाता है। और गर्मी के समय में अगर ये आम पन्ने का रस ताज़ा ताज़ा मिल जाए तो बहुत ही मज़ा आ जाता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार रेसिपी को। तो ट्रेडिशनल तरीके से आम पन्ना बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे कच्चे आम ले लिए हैं, चार आम, जो कि हमने आपको दिखाया अपने बगीचों में से हम तोड़ के लाए हैं और टहनी भी अभी लगी ही हुई है। तो हमने इसे एक से दो घंटे के लिए पानी में छोड़ दिया था ताकि इसकी जो गर्माहट होती है वो सारी निकल जाए। तो यहाँ पे अब हम इसके मुंह को इस तरीके से काट देंगे और गैस पे चढ़ाएंगे एक कुकर, और कुकर में इन सभी आम को हम ऐड कर देंगे। तो सब आम को हमने यहाँ पे डाल दिया है और फिर इसमें ऐड कर देंगे हम पानी। तो यहाँ हमें पानी की क्वांटिटी एक गिलास रखनी है और अब ढक्कन लगा देंगे और एक विशल आने तक इसका इंतज़ार करेंगे। तो तब तक हम इसके लिए एक चटपटा सा मसाला तैयार कर लेते हैं। तो एक गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें हम ऐड करेंगे जीरा। तो हमने पाँच से छः चम्मच यहाँ जीरा ले लिया है और इसी में हम ऐड कर देंगे आठ से नौ काली मिर्च के दाने। तो अब इसको हमें एक से दो मिनट तक अच्छे से भूनना है। तो इस तरीके से चला चला के जब ये जीरा चिटकने लग जाए और खुशबू आने लग जाए तब इसका गैस फ्लेम बंद कर दीजिएगा, ज़्यादा इसे रोस्ट मत कीजिएगा। हमें एक से दो मिनट तक ही इसको रोस्ट करना है। तो यहाँ देख सकते हैं तब तक ये ठंडा हो रहा है, इसे ठंडा होने दीजिए। तो हम आगे का इसका प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब कुकर में भी सीटी आ चुकी है, तो यहाँ देख सकते हैं। तो अब इसको हम ठंडा होने देंगे। तो तब तक जो मसाला है हमारा वो ठंडा हो चुका है। अब हम इसको पीसेंगे। तो यहाँ हम ट्रेडिशनल तरीके से बना रहे हैं, तो इसको जो सिलबट्टे पे पीसने का जो स्वाद आता है ना मसाले का, बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास सिलबट्टा नहीं है तो आप इसे अपने चकले बेलन पे भी आराम से पीस सकते हैं, इस प्रोसेस को उस पर भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप उस पर भी नहीं करना चाहते हैं तो आप मिक्सी जार में इसको डालिए और आराम से इसे ग्राइंड कर लीजिए। तो मसाला पीस के तैयार हो चुका है। हमने अच्छे से इसे बारीक से पीस लिया है और एक इसे डब्बी में हमने बंद करके रख दिया है। तो इसे बहुत सी चीज़ों में आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे सब्जियों में भी, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो अब यहाँ पे हमारा कुकर जो है ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसका ढक्कन खोलेंगे और यहाँ पे जो हमारे आम हैं वो भी अच्छे से सीज चुके हैं। तो अब हम इस आम को एक बाउल में निकाल लेंगे।
अब इस बाउल में हम एक गिलास पानी ऐड कर देंगे ताकि जो आम हमारे गर्म है थोड़े से ठंडे हो जाएंगे। तो अब यहाँ पे थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो अब हम इसे छीलना स्टार्ट करेंगे और जो इस बर्तन का पानी है उस पानी को फेंक देंगे। तो यहाँ पे हमने एक आम आपको दिखा दिया, इस तरीके से छील लेंगे। तो यहाँ पे अब जो ये पानी है मैं इस पानी को फेंक के दूसरा पानी ले लेती हूँ। तो इसी में अब हमको इस तरीके से छील छील के जो आम का गुद्दा है उसको निकाल के इसी पानी में डाल देंगे। आम को हमने अच्छे से एक बारी और वॉश कर लिया था उबालने के बाद। तो इस तरीके से हमने ये दूसरा पानी लेके अब जो हमारा जितना भी पल्प है आम का वो सारा इस तरीके से आपको निकाल लेना है। जब आप इस प्रोसेस को करेंगे तो अच्छे से हैंड को वॉश कर लीजिएगा। तो ये प्रोसेस जो है हाथ से ही अच्छे से हो पाता है। तो इस तरीके से आप हाथ से, चम्मच की मदद से जैसे भी करना चाहते हैं उस तरीके से आप इसे कर लीजिए। तो देखिए अब जो आम के छिलके में लगा था तो मैंने इस तरीके से सारा पल्प्स चम्मच से इस तरीके से निकाल लिया है। ईज़िली निकल जाता है। तो यहाँ देखा ना आपने, हमने इस तरीके से चम्मच की मदद से सारा जो आम का पल्प था वो निकाल लिया है। तो अब हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे मिट्टी के बर्तन में, जो कि मिट्टी के बर्तन में इस आम के पन्ने को बनाओ तो बहुत अच्छी सौंधी सौंधी खुशबू आती है मिट्टी की और बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे अब हमने इसमें ऐड कर दिया है छः से सात चम्मच चीनी के और इसमें ऐड कर दिया है पुदीना पाउडर आधा चम्मच और इसमें ऐड करेंगे जो हमने फ्रेश फ्रेश अभी जीरा पाउडर बनाया है और इसको हम इस रही से अच्छे से मिला देंगे। इस प्रोसेस को आप मिक्सी जार में भी कर सकते हैं, बट रही से इसे घाटना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ट्रेडिशनल तरीके से बना रहे हैं तो ट्रेडिशनल तरीका ही अपनाइए और ये बन के भी बहुत अच्छा तैयार होता है। मिक्सी जार से ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है जब आप इसे रही से मिलाएंगे। तो यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है आधा चम्मच काला नमक और फिर इसको अच्छे से हम मिला देंगे। और अब हम आपको यहाँ पे आम पन्ने की कंसिस्टेंसी दिखाते हैं। तो इस तरीके की आपको कंसिस्टेंसी रखनी है। तो यहाँ देख सकते हैं इस तरीके की होनी चाहिए। तो आम पन्ना हमारा यहाँ पे रेडी है। तो अब हम यहाँ पे इस आम पन्ने को सर्व करेंगे। तो अब हम एक प्लेट लेंगे और उसमें हम आधा चम्मच नमक ले लेंगे और उसमें थोड़ी सी हम लाल मिर्च ले लेंगे और एक चम्मच के बराबर उसमें हम मिक्स कर देंगे आम पन्ना, जिससे ये थोड़ा सा मॉइस्चराइज हो जाएगा। और इस तरीके से जिस भी ग्लास या आप किसी भी कप में सर्व कर रहे हैं तो इस तरीके से आप उसे इस पर घुमा दीजिए। तो देखिए ये देखने में बहुत सुंदर लगता है। इसे करना टोटली ऑप्शनल है, ये देखने में बहुत सुंदर लगता है इसलिए हमने इस प्रोसेस को किया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बर्फ़ और इसमें ऐड करेंगे आम पन्ना। लुक एट द आम पन्ना कि कितना सुंदर लग रहा है, इसकी कंसिस्टेंसी कितनी सुंदर बनके तैयार हुई है। तो बनाइए इस भयंकर गर्मी में इस आम पन्ने को और इस आम पन्ने का आनंद लीजिए। बहुत टेस्टी बनके तैयार होता है और सबको बहुत पसंद आएगा। तो बनाइए इस ट्रेडिशनल तरीके से इस आम पन्ना को और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए, अपने बच्चों को पिलाइए। इस भयंकर गर्मी में इसकी बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा होता है हमारे शरीर के लिए।
और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब।
सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी बेहतरीन वीडियो के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, अपना ध्यान रखिएगा।